हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? Tarot expert666 पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम जो रीडिंग करें वो candle wax reading होगी और आज मैंने टॉपिक लिया है कि वो आपकी इतनी value क्यों करते हैं, उनकी निगाहों में आपकी क्या value है वो मैं बताने जा रही हूँ, ठीक है। और वो आपको इतना चाहते क्यों हैं, ये सारी बातें मैं आप, आपको बताने वाली हूँ और इसके अलावा जो भी मुझे पता चलेगा मैं आपको बताऊँगी, ठीक है। सिचुएशन कोई भी हो सकती है, ठीक है, उस तरीके से लीजिएगा जितने जिस तरीके से आपसे मैच करे, ठीक है, और उतना ही लीजिएगा जितना आपसे मैच करे, ठीक है। बिना बात कोई भी बात अपनी अपनी स्थिति में परिस्थिति में फिट मत कीजिएगा, ठीक है। रीडिंग में जाने से पहले एक और छोटी सी जानकारी है, अगर आपको पर्सनल रीडिंग चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स को ही चेक करना है, वहाँ एक नंबर मिलेगा, whatsapp नंबर, वो मेरा नंबर है और उस पर मैसेज करने से सारी जानकारी मिलेगी, ठीक है। बहुत ही अफोर्डेबल चार्जेस है मेरे, एक बार चेक ज़रूर कर लीजिएगा, ठीक है। फुल रीडिंग के साथ आपको नियरेस्ट फ्यूचर भी उसमें मिलता है, ठीक है। इंडिया से बाहर भी है तो भी बहुत ही अफोर्डेबल चार्जेस है, एक बार चेक ज़रूर कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए आज की रीडिंग स्टार्ट करते हैं। आज मैंने टॉपिक लिया है कि Unki najro me apki kya value है, वो क्यों आपसे इतना payar karte hain, क्या खूबी है आप में, ठीक है। ये बातें मैं देखने की कोशिश करूँगी, ठीक है। ऑल राइट, तो अपने मन को पहले शांत कर लीजिए, सबसे पहले अपने इष्ट देव को याद करिए, उसके बाद अपने पार्टनर की शक्ल या उनका नाम तीन या चार बार दोहराइए, ठीक है। ऑल राइट गाइस, हम्म, गहरी लंबी सांस एंड देन स्टार्ट। चलिए स्टार्ट करते हैं। Unki najro me apki kya value है, वो आपको इतना पसंद या payar kyo karte hain, चलिए देखते हैं। सबसे पहले स्टार साइन की बात करेंगे, उसके बाद एनर्जीज देखूंगी और फिर मैं कारण बताऊंगी। आज नेक्स्ट एक्शन वगैरह कुछ नहीं देखेंगे, सिर्फ मैं ये बताने वाली हूँ कि Unki najro me apki kya value है, ठीक है। वो किस वजह से आपसे इतना payar karte hain, क्या value है आपकी न, उनकी नज़रों में आपकी, ठीक है। तो चलिए <clears throat> ध्यान लगाइए अपने पार्टनर के लिए। स्कॉर्पियो कोई हो सकता है, कैप्रिकॉर्न कोई हो सकता है, स्टार साइन बता रही हूँ। एरीज मुझे यहाँ पे दिखा, सेजिटेरियस, वर्गोस, ऑल राइट, ये वाले साइन है, लेकिन साइन कुछ भी हो सकता है, ठीक है। इस इंसान की एनर्जी आपके लिए क्या है, एक तो मैं यहाँ पे ये देख पा रही हूँ कि इस इंसान के दिमाग में आपके लिए बहुत सारी बातें क्लियर है, ठीक है। जो धुंधलापन आपके रिलेशनशिप में था वो हटकर एक एक बिल्कुल क्लियरिटी इनके दिमाग में आ चुकी है, ठीक है। ये एक्चुअली आपकी जब बातें सुनते हैं तो ये ऐसा सोचते हैं कि मैं आंखें बंद करके सिर्फ आपकी बातें सुनूं, क्योंकि आपकी बातें एक तो इनको बहुत अच्छी लगती है, ऊपर से इनके दिमाग में एक क्लियरिटी आ चुकी है आपके रिलेशनशिप में जो धुंधलापन था। एक्चुअली इनको क्या है कि अगर मैं सही मायने में कहूँ तो इनको आपके प्रति प्रति जो है ट्रस्ट इश्यूज़ थे, आपके साथ कोई और है ये ये समझते थे, ठीक है, अभी तक। लेकिन जब से आपने कुछ बातें ऐसी बोली हैं इनको, यस मुझे लगता है कि आपने बहुत बात बहुत बातें ऐसी बोली जिसके कारण इनको क्लियरिटी मिल चुकी है, ठीक है। कई बार आपने इनको समझाने की कोशिश की है, लेकिन हर बार जब आप समझाते थे तो इनको कोई ना कोई बात अखरती थी या फिर कोई आपके साथ है ये इनको समझ में आता था, ठीक है। तो ये थर्ड पर्सन के बारे में सोच के अपने आप को थोड़ा सा डिटैच करते थे, अपने आप को थोड़ा गुस्से में रखते थे। आपके लिए कोई भी क्लियरिटी इनको नहीं थी, धुंधलापन इनकी आंखों में था। लेकिन अब कुछ दिनों से ये है कि ये इंसान जो है इस एनर्जी में आ चुका है कि इसको क्लियरिटी है आपके लिए कि आपके साथ कोई और नहीं है बल्कि आप इनके साथ हो। और डेफिनेटली ये अगर सोचते हैं और अगर किसी के बारे में रिलेशनशिप के बारे में सोचते हैं तो सिर्फ आप ही का नाम आता है, ठीक है। मैं यहाँ पे ये देख पा रही हूँ कि ये कई बार आपके साथ ज़िंदगी शुरुआत करने की सोचते हैं और डेफिनेटली कुछ चीज़ों को पीछे छोड़ के आगे बढ़ना चाहते हैं, आपके साथ बढ़ना चाहते हैं। आपको बहुत ही ज़्यादा इंटेलिजेंट और ऐसे न्यू लव की एनर्जी मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है। आपको बहुत ऐसे जैसे कोई जीवन में कोई नयापन ला रहा है, जीवन में कोई नई शुरुआत करने वाला है, ऐसे देखते हैं, ठीक है। मुझे यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि अपने जीवन में कुछ नयापन चाहते हैं और आप भी ऐसा ही चाहते हैं, ठीक है। और ये जो इंसान है पहले ट्रस्ट इश्यूज़ थे लेकिन उसका धुंधलापन इनकी निगाहों से हट चुका है और ये आपके लिए बहुत ही बहुत अच्छा सोचते हैं, ठीक है। इनको ये फील होता है कि आपके साथ अगर अब ये ज़िंदगी में आगे बढ़ेंगे या फिर दोस्ती का भी ख्याल करके जो भी सिचुएशन है अपनी अपनी सिचुएशन देखिएगा, जो भी सिचुएशन है उसमें देखिए ये ये चाहते हैं कि आपके साथ जो भी रास्ता होगा बिल्कुल सही रास्ता होगा और जितने दिन भी आप साथ रहेंगे वो रास्ता एक जीवन भर इनको याद रहेगा, ठीक है। इनके साथ कोई अटैचमेंट है और आपके साथ कोई अटैचमेंट है, मैं बिल्कुल बेहतर तरीके से देख पा रही हूँ। लेकिन फिर भी ये आपके लिए कुछ भी मतलब जब भी आपको सपोर्ट की ज़रूरत है, जब भी आपको कोई काम मिला इनसे, ठीक है, तो ये उस काम को करने के लिए बिल्कुल हाजिर होंगे, ठीक है, क्योंकि इनको लगता है कि आप एक ऐसे इंसान हैं जिससे ये दूर कभी नहीं जा सकते, ठीक है, जिसके बारे में इनको दिमाग में क्लियरिटी है कि ये इंसान मुझे कभी धोखा नहीं देगा, ठीक है, ऐसी एनर्जी में है, ठीक है। आज आपके लिए पीच कलर का बहुत, अगर आपने कुछ पीच कलर का पहना हुआ है लिटरली तो आपके लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पीच कलर के लिली के फ्लावर्स होते हैं, आपने देखा होगा, ठीक है, कोई बुके फ्लावर्स या कोई भी पीच कलर की चीज़ अगर आपके आसपास है तो यस ये आपके लिए बहुत बहुत एक आ, बहुत ही एक ऐसा हिंट है जो कि आपके रिलेशनशिप में आपके लिए एक उजाला लाएगा, ठीक है। पीच कलर अगर हम कहें तो डेफिनेटली एक ऐसा सॉफ्ट कलर हमारे दिमाग में आता है जिससे कि जिसको वाकई में देखते हैं मन मेरा, मतलब मैं मेरी ओर से कह रही हूँ कि मन मेरा बहुत बहुत मतलब peach colour my one of my favourite colour and कह लीजिए कि सबसे अच्छा कलर मेरे लिए पीच कलर ही है, ठीक है। और मैं अधिकतर पीच कलर ही पहनती हूँ, ठीक है। तो ऐसा कलर जो पिंकिश और वाइट का कॉम्बिनेशन होता है, वाइट नहीं बोलूँगी, पिंकिश और क्या कलर मिला है, रेड मिला है तो यस पीच कलर बन सकता है। पिंक और रेड मिला के नहीं, पीच कलर नहीं बनेगा। पीच कलर किस कलर से बनता है I don't know, लेकिन पीच कलर मुझे बहुत पसंद है, ठीक है। ज़्यादा गहराई में नहीं जाएंगे गाइस। यहाँ पे देखिए मुझे ऐसा लगता है कि कभी-कभी आपके साथ जो अटैचमेंट है उसको फील करते हैं, ठीक है। आपके लिए इनडिसीजन में भी रहते हैं, लेकिन दिल करता है कि ये जो दिल है सिर्फ आपके लिए धड़के, ठीक है। ये इनकी एनर्जी बता रही हूँ मैं, ठीक है। ये कहीं ना कहीं कोई कुछ चीज़ें, कुछ पाबंदियाँ, कुछ रेस्ट्रिक्शंस जो है वो छोड़ के आपके साथ आगे बढ़ना चाहते हैं। इनकी ये एनर्जी मुझे यहाँ पे मेन लग रही है, ठीक है। लिटरली किसी ने पीच कलर का कोई बैंगल्स पहन रखा है, ठीक है, या कोई किसी का कुर्ता मुझे पीच कलर का दिखा है, ठीक है। बहुत ही प्यारा कलर यहाँ पे दिखाई दे रहा है। प्लीज़ आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। तो इस इंसान की एनर्जी इन दिनों बहुत ज़्यादा बदली है आपके लिए। मैं देख पा रही हूँ कि पहले ट्रस्ट इश्यूज़ थे, लेकिन कुछ बातें इनके दिमाग में आपके लिए बहुत बहुत क्लियरिटी से दिखाई दे रही है, ठीक है। एक बहुत बड़ी बात यह है भी आप जो भी कहते हो बिल्कुल सच कहते हो। इनको ये फील होता है कि जो आपके मन में होता है वो कहते हो आप, कोई बातें छुपाते नहीं हो। और आपके मन में जैसे कहते हैं ना कि कुछ डार्कनेस या कहें कि कोई किसी से जलन या कोई गलत बात आपके दिमाग में या आपके दिल में नहीं होती। आप जो जो होता है दिल में साफ साफ बोलते हो, ठीक है। तो साफ दिल के इंसान हो आप, ये आपके पार्टनर आपके लिए सोचने लगे इन दिनों, ठीक है। और ये बाहरी बदलाव है क्योंकि इनको पहले लगता था कि आपके साथ कोई ना कोई है, है तो अभी भी डेफिनेटली मुझे थर्ड पार्टी फोर्थ पार्टी लग रहा है, लेकिन आपसे जितना मैच करें उतना ही लीजिएगा। ये जो ट्रस्ट इश्यूज़ हैं आप ये नहीं मानते और डेफिनेटली ये अपने दिमाग में आपके लिए बहुत ज़्यादा और बहुत ज़्यादा क्लियरिटी आपके लिए है, ठीक है। ये कई बार आपसे डिटैच हो जाते हैं, मतलब हफ्तों आपसे बात नहीं करते, लेकिन फिर अगर आपका कॉल आता है तो ये बिल्कुल सरेंडर हो जाते हैं। मुझे ऐसा लगता है कि ये अपने आप को रोक नहीं पाते और आपकी जो बातें होती हैं इनको आपके प्रति और भी विश्वास जगाती है, ठीक है। ऐसी एनर्जी मैं इस इंसान की देख पा रही हूँ। <clears throat> इनकी नज़रों में आपकी क्या value है? तो इनकी नज़रों में सबसे पहले कहूँ कि कोई खरा सिक्का जिसके बोलते हैं, यानी कि आपका कोई गोल्डन कॉइन अगर आपके पास है तो वो value है। जैसे वो वैल्यूएबल होता है उसी तरह से इनके जीवन में आप एक बहुत खरा सोना है, ठीक है। मैं यहाँ पे ये कहूँगी कि आप इनको डेफिनेटली एक ग्राउंडेड एनर्जी में मिले हो जहाँ पे आपको किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, लेकिन इंसान आपके लिए कुछ करना चाहता है तो आपको ऐसी कोई भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है जो कि इनसे मिले, ठीक है। लेकिन फिर भी आप इनको एक बहुत ही रेस्पेक्ट तरीके से देखते हो। मतलब मेरे जो व्यूअर हैं, मेरे जो जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं, आप उनको इस तरह से इस नज़रों से देखते हो, रेस्पेक्टफुली देखते हो, आप उनकी बहुत इज्जत करते हो, जो भी बात कहते हैं उसके लिए आप उनको प्रायोरिटी देते हो, रेस्पेक्ट मैं आपके आंखों में देखती हूँ। तो ये चीज़ें जो है आपके पार्टनर को आपके लिए बहुत बहुत तड़पाती है कि यस मेरे इंसान जो है, मेरे साथ जो इंसान है, मेरे साथ जो दोस्त है, वो एक ऐसा इंसान है जो कि दूसरे की बड़ाई करते हुए नहीं थकता। इवन वो खुद खूब बहुत ही ज़्यादा ग्राउंडेड है, यानी कि बहुत आप जो है इनके लिए value क्यों करते हैं, क्योंकि आप बहुत कुछ होते हुए भी ग्राउंडेड रहते हो, ठीक है। आप कभी शो ऑफ में विश्वास नहीं करते हो, आप जो भी पहनते हो, जो भी करते हो वो खुल कर करते हो, ठीक है। आप में कोई शाइनेस नहीं है, ठीक है। तो ऐसी क्वालिटीज़ जो कि इंसान को बहुत बहुत एक ऊँचा दर्जा दिया जाए, लेकिन एक सिंपलिसिटी जो है आपकी खूबी है, ठीक है। ये आपको एडमायर इसलिए भी कहते हैं कि आप बहुत ही सिंपल और बहुत ही सौभर हैं आप, ठीक है, उनके लिए। मैं सिंपल और सौबर इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि जो तड़क भड़क ये दुनिया की जो कहते हैं ना चमक धमक, इनसे दूर आप कहीं ना कहीं बहुत ऊँचे ओहदे पे हो। और डेफिनेटली मेरे व्यूअर्स जो हैं बहुत ऐसे सिंपल इंसान है, ठीक है, जो दिल में होता है वो कहते हैं, ठीक है। तो ऐसे इंसानों के दिल में छल कपट नहीं होता, जो होता है मुंह पे बोल देते हैं, ठीक है। ऐसे इंसान जो है सबको पसंद आते हैं और मुझे लगता है कि यही क्वालिटी जो है आपकी सिंप्लिसिटी आपके पार्टनर को आपकी value करवाती है। आपकी क्या value है कि आप बातों में इंसान को इतना हील कर जाते हो, इवन आपकी ऐसी कोई क्वालिटीज़, आपको हीलर नहीं है, आपको ये टैरो कार्ड रीडर नहीं है मेरी तरह, लेकिन आप जब बोलते हैं तो लोगों को हील करता है, यानी कि आप सच बात बोलते हैं जो कि लोगों को वाकई में लगता है कि ये वाकई में एक तर्क संगत बात है, ठीक है। तो ऐसी बातें इनको बहुत लुभाती है और आपकी value करते हैं। मुझे लगता है कि जहाँ आपको प्रैक्टिकल होना पड़ता है वहाँ पे प्रैक्टिकल हो आप, जहाँ आपको भावुक होना है वो भावुक होते हो। इवन आप बच्चे से भी बात करते हो तो आप उनकी एनर्जी को कैच कर लेते हो, इवन बच्चापन आप में दिखाई देने लग जाता है। तो ये क्वालिटीज़ हैं, ये आप हर तरीके से अपने आप को चेंज करके सिचुएशन के साथ रिप्रेजेंट करते हो। तो ऐसी बातें जो हैं आपके पार्टनर को बहुत बहुत एडमायर करती है। ये आपकी value इसलिए भी करते हैं क्योंकि इनके दिमाग में जो जगलिंग चल रही थी आपको उसने क्लियरिटी से बहुत बहुत अच्छी तरीके से हटाया, ठीक है। आपके लिए क्लियर विज़न में इसीलिए है क्योंकि आपने जो कुछ कहा है इनको सच्ची सच्चा साबित हुआ है, ठीक है। यानी कि पहले विश्वास नहीं करते थे कि आप ऐसा कुछ करते हैं। आप मुझे लगता है कि इंडिपेंडेंट हो और इंडिपेंडेंट करके आप डेफिनेटली बहुत ज़्यादा इतना कुछ पाके भी आप बहुत ज़्यादा ग्राउंडेड रहते हो, ठीक है। इसलिए तो ये जो इंसान है आपके प्रति बहुत ही कहते हैं ना कि एक सिंप्लिसिटी आपकी जो साधारण तौर पे जो आप रहते हो उसके लिए बहुत आपको एडमायर करते हैं, ठीक है। यहाँ पे बहुत ज़्यादा ये डिसअपॉइंटमेंट इस बात से भी है, कुछ बातें इनको निराश करती है क्योंकि आपसे प्यार को ना तो अभी तक कह पाए हैं और जब भी कहा है तो आप शायद आप जो मेरे व्यूअर हैं इनको थोड़ा बहुत इम्पोर्टेंस मतलब इस बात को बहुत इम्पोर्टेंस नहीं देते हैं। मुझे ऐसा लगता है प्यार तो है लेकिन आप इजहार नहीं करते। मेरे व्यूअर्स जो हैं बहुत कम बोलते हैं, ऐसा मुझे यहाँ पे लगता है। लेकिन ये इंसान आपसे वाकई में एक नई शुरुआत करना चाहते हैं, आपके साथ ग्राउंडेड होना चाहते हैं, आपकी एनर्जी में आना चाहते हैं और सिंप्लिसिटी को अपनाना चाहते हैं। मैं यहाँ पे ये कहूँगी कि यस, ये इंसान जो है आपसे बहुत ज़्यादा मतलब एक <laughs> कहते हैं ना कि एक बहुत अट्रैक्शन में है और आपसे शुरुआत बहुत अच्छा करना चाहते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपकी सुंदरता इनको बहुत बहुत लुभाती है। आपकी जैसे भी आप दिखते हो, नो मैटर आप जो काले हो गोरे हो, आप लंबे चौड़े जिस तरह के भी दिखते हो, आप इनको बहुत अच्छे लगते हो, ठीक है। देखिए सबसे बड़ी बात यह है कि आपकी सुंदरता मायने नहीं रखती, आपका व्यवहार मायने रखता है। जिस तरीके से आप दूसरों से बात करते हैं वो मायने रखता है, ठीक है। मरने के बाद आपको क्यों याद किया जाता है? क्योंकि आपकी बातें लोगों को याद आती है, यानी कि आपका व्यवहार, ठीक है। आपकी बातें आपके व्यवहार में होती है। सुंदरता तो सिर्फ दो मिनट की होती है। दो मिनट की मैं इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि यहाँ पे चेंजेस हो जाते हैं, जीवन में चेंजेस चलते रहते हैं। जैसे जैसे बुढ़ापा आता है हमारी जो शक्ल है वो चेंज होती रहती है। तो इस वजह से झुर्रियाँ सबके आएगी, यस <laughs> आप सभी को पता है। तो इस बात को लेकर ये आपको कभी नहीं चाहते, बल्कि आपकी खूबियों को लेकर ये चाहते हैं, ठीक है। मैं आपकी, मैं एक एग्जांपल दे रही हूँ कि यस, कोई भी इंसान उसी बात से पहचाना जाता है जिसके व्यवहार जिस तरह का हो, ठीक है। लोगों से आप किस तरह मिलते हैं वो बातें लोगों को याद रहती है और इसीलिए आपके मरने पे भी लोग आपको याद करते हैं, ठीक है। तो मुझे ऐसा लगता है कि आपके इंसान जो है आपको इसी तरह से एडमायर करते हैं, आपकी value उनके दिमाग में इतनी इतनी प्रबल है कि और कि, किसी चीज़ के बारे में सोच ही नहीं सकते, ठीक है। आप अगर इनके बारे में ट्रस्ट इश्यूज़ रख रहे हो तो बिल्कुल ही आपके अलावा किसी और के नहीं है, ठीक है। ये यहाँ पे बहुत बेहतरी से मुझे पता चल रहा है। Wait a second guys, I hope कि ये बैठ जाए, बट देखते हैं। देखिए इसके अलावा ओके इसके अलावा देखिए मैं यहाँ पे ये भी बताना जा रही हूँ कि यस, ये जो इंसान है एक मेजर ट्रांसफॉर्मेशन से गुजर रहा है, ठीक है। मेजर ट्रांसफॉर्मेशन इसलिए कह रही हूँ क्योंकि यहाँ पे देखिए जब से आप इनकी ज़िंदगी में आए इन्होंने बहुत कुछ तरक्की की है, ठीक है। लिटरली अगर तरक्की नहीं भी किया है तो इनको एक नया ढंग अपने जीवन का जीने को आया है, ठीक है। बहुत सारी बातें आपने इनको सिखाई, इनको ये फील होता है कि आप जो बातें करते हैं वो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट तर्क संगत है, ठीक है। यानी कि जो भी आप कुछ कहते हैं या फिर फॉर एग्जांपल अगर इन्होंने कुछ कहा है, ठीक है, यानी कि कोई बात कही आपसे कि यस ऐसा होता है, मैं ये कर दूँगा, मैं वो कर दूँगा, तो जब आपने जवाब दिया होगा तो बहुत ही सरल भाषा में कि ऐसा नहीं होता, इस तरह से होता है। यानी कि आपने जो जवाब दिया कि एक बात को करने से ज़्यादा उसको करके बताओ, ठीक है। ये मैं यहाँ पे आपके लिए सोच पा रही हूँ। यहाँ पे इस तरह की इमेज दिख रही है आपकी कि आप बातों को कम बोलते हैं लेकिन करके दिखाते हो, ठीक है। तो ऐसी चीज़ें इनको बहुत एडमायर करती है कि इन्होंने मतलब आप मेरे व्यूअर ने आपके जो पार्टनर हैं उनका दिल जीत लिया है इस बात को लेकर कि आप आ, कथनी से ज़्यादा करनी पे आप विश्वास करते हैं, ठीक है। तो आप कहीं ना कहीं एक बहुत ही कॉन्फिडेंस लेवल पर आप बोलते हो कोई भी बात, ठीक है, और आपको इतना कॉन्फिडेंस है कि आप जो बोलते हो उसको करके दिखाते हो, ठीक है। तो यहाँ पे इसलिए भी आपके पार्टनर एडमायर करते हैं। मुझे बहुत से लोग लॉन्ग डिस्टेंस में लग रहे हैं, लेकिन लॉन्ग डिस्टेंस में रह के भी आपके पार्टनर आपको बहुत बहुत आपका वेट करते हैं, आपका इंतज़ार करते हैं और आपके आने का, आपके ट्रैवल करके इनसे मिलने का वेट करते हैं। इनको हमेशा से ये लगता है कि आप चाहे कितने भी इनसे एज में आप, मुझे बहुत ज़्यादा एज डिफरेंस लग रहा है आपका, लेकिन आप चाहे एज में कितने भी हो इनके लिए बहुत ही बहुत खूबसूरत हो, ठीक है। और ये हमेशा आपसे रिकनसाइल होना चाहते हैं, ठीक है। मुझे यहाँ पे ये भी लग रहा है कि ये आपकी अपनी जो आसपास की स्थिति परिस्थिति है उसमें सब चीज़ों को कंट्रोल करके चलते हैं, लेकिन आपके साथ ये अपना कंट्रोल खो देते हैं, ठीक है। <laughs> मुझे ऐसा भी लगता है कि ये जो इंसान है आपके साथ जब भी आते हैं तो डेफिनेटली इनको एक अलग सा एक प्राउड फील होता है। मुझे लगता है जब भी आप मीटिंग करते हो या फिर कभी मिलते हो, मुझे वर्क प्लेस भी आप लोगों का साथ दिखाई दे रहा है, लेकिन <clears throat> जब भी आप मिले हो ऐसी जगह मिले हो जहाँ पे इनको एक अलग सी फीलिंग आती है आपके साथ रह के कि यस मैं किसी एक ऐसे इंसान के साथ बैठा हूँ जहाँ पे आ, इनके कारण मेरी इज़्ज़त दुगनी हो चुकी है, ठीक है। ये क्यों मुझे मुझे नहीं पता ये मैसेज किसके लिए है, मैं किसी के बहुत ज़्यादा बड़ाई नहीं करना चाहती हूँ, लेकिन लिटरली आपके पार्टनर जो हैं आपकी इसी तरह value करते हैं, चाहे कहीं ना कहीं ये इसी इसी तरह की दिमाग में इनके है, ठीक है। ये कई बार ये भी ये भी सोचते होंगे कि यस अगर ये इंसान मेरे साथ चलेगा तो लोग जलेंगे, ठीक है। <laughs> ये इस तरह की वाइब्स आ रही है मुझे यहाँ पे। लिटरली आप अगर वाकई में इनके साथ चलते हैं तो इनको एक ऐसा एक प्राउड फील होता है कि यस ये मेरी है या ये मेरा है, ठीक है, इस तरह से। तो यहाँ पे देखिए मैं मैं ये इस इंसान की हमेशा डिज़ायर क्या रहती है, देखिए प्यार अलग अलग होता है, लेकिन सबके लिए प्यार एक जैसा नहीं होता। यहाँ पे मैं ये देख पा रही हूँ कि इनकी इच्छा है कि आप इनको नर्चर करें, इनकी इच्छा है कि आप इनको, चाहे भगवान मैं पता नहीं कैसे कह पाऊँगी, लेकिन आपका रिश्ता जो है मुझे यहाँ पे मतलब जैसे कि किसी का भविष्य नहीं है, मतलब आप दोनों क्या है जब जब से मिले हो आपको ये फील होता है कि ये जो रिलेशनशिप है वो सही नहीं है, लेकिन यहाँ पे कुछ ना कुछ डिवाइन कर्माज हैं आपके जो कि आपको जोड़े रखे हैं, ठीक है। आपने और आपके पार्टनर ने कई बार कोशिश भी की है कि डिटैच हो जाएं, इसीलिए इसीलिए आपके जो पार्टनर है कई बार आपसे नो कांटेक्ट में भी रहते होंगे। लेकिन यहाँ पे मेन चीज़ ये दिखाई दे रही है कि मेरे जो व्यूअर हैं अगर ये एक बार भी मिस कॉल मारते हैं तो इनका इनका ये ये होता है कि अब मैं नो कांटेक्ट में नहीं रह सकता, ठीक है। तो ये वापस कॉल करते हैं। तो एक बात मुझे यहाँ पे ये दिखाई देती है कि ये इंसान जो है हमेशा से आपका प्यार चाहते हैं, हमेशा से आपके साथ रह के देखना चाहते हैं कि आप इनकी ज़िंदगी में होंगे तो कैसी लाइफ होगी, ठीक है। तो ये चाहे रहे ना रहे लेकिन इमेजिन ज़रूर करते हैं कि आप इनके अगर इनके साथ रहोगे तो किस तरह से रहोगे, ठीक है। तो ये इमेजिनेशन इनका रहता है, ठीक है। ये value इस बात की भी करते हैं कि ये आपको एक ऐसा ऑफ़र दें जो कि लिटरली मुझे कोई ऐसी डेट पे जाना चाहते हैं आपके साथ जहाँ पे इन्होंने कहा भी होगा, लिटरली आपको कहा होगा कि यस कोई ऐसी डेट करते हैं जो कि आपको हमेशा याद रहेगी, ठीक है। देखिए एक एक ऊंचे लेवल पर सोचिए, ठीक है। हम डेट करते हैं, यस हम हम सब जानते हैं कि क्या होता है, लेकिन एक अगर इससे ऊंचे उठ जाएंगे आप, यानी कि सोच आपकी जो है अगर डबल या तिबल <laughs> मैं कैसे समझाऊँ I don't know, लेकिन जो आप सोच रहे हैं मेरी बातों के लिए वो बात सही है कि यस एक दो एक दो दो इंसान मिलते हैं तो प्यार होता है, यस मैं उस बात को एग्री करती हूँ, लेकिन अगर उससे भी बढ़ के अगर कोई इंसान आपके लिए कुछ अलग करना चाहे तो ये प्यार दुगना हो जाता है लिटरली। तो ये मैं यहाँ पे इनके इनके ख्वाब ऐसे देख पा रही हूँ कि आपको एक ऐसी डेट पे ले जाना चाहते हैं जहाँ की जहाँ पे आप इनकी डेट को हमेशा ज़िंदगी भर याद रखोगे। नो मैटर आपकी जो भी सिचुएशन है, आप मिल पाओगे नहीं मिल पाओगे, आपको कमिटमेंट मिलेगा नहीं मिलेगा, आपकी शादी होगी नहीं होगी, ये सब चीज़ें हम डिस्कस नहीं करेंगे, सिर्फ आपकी value इनकी नज़रों में बता रही हूँ, ठीक है।
ये आपके लिए बहुत कुछ करना चाहते हैं। प्लानिंग इनकी बहुत ऊँचे ख्वाब हैं आपके लिए, ठीक है। जिस तरह से आप अपने आप को रिप्रेजेंट करते हैं उस तरीके से ये जो है आपके लिए बहुत हाई लेवल पर सोचते हैं, ठीक है। ये आपको प्यार देना चाहते हैं और आपको प्यार, आपसे प्यार लेना भी चाहते हैं, लेकिन ये बहुत ऊँचे लेवल की बात है जो कि शायद <laughs> मुझे लगता है कि मुझे खुद को भी समझ में नहीं आ रही लिटरली। <laughs> तो आप लोगों को जितना समझ आए, जैसे समझ में आए लीजिएगा, ठीक है। मैं यहाँ पे ये भी बताना चाहूँगी कि इनका प्यार शायद ये एक्सप्रेस नहीं करते होंगे, लेकिन ये कई बार ये भी सोचते हैं कि अगर मेरा, मेरे साथ अगर एक या दो दिन या इनके साथ जीवन जी के देखूँगा तो ये प्यार शायद मैं एक्सप्रेस करूँगा, ठीक है। यहाँ पे value तो आपकी है ही और आपका बात करना इनको बहुत अच्छा लगता है। जब तक आप कॉल या मैसेज करते रहोगे ये हमेशा आपके, आपका ही वेट करेंगे, ठीक है। मैं यहाँ पे इनका, इनकी जिज्ञासा ऐसी है कि आपके अट्रैक्शन से दूर नहीं जा सकते। आपके, आपका, आपकी पर्सनैलिटी, आपका ऑरा ऐसा है कि ये उससे दूर भाग नहीं सकते, ठीक है। आप ये मतलब ये जो इंसान है कई बार कोशिश कर चुके हैं इस बारे में कि यस, वेट सेकेंड, कई बार कोशिश कर चुके हैं कि यस कोई ऐसी चीज़ हो जिससे मैं इंसान से दूर चला जाऊँ, ठीक है। क्योंकि इनको ये लगता है कि ज़्यादा अटैच होंगे तो ज़्यादा अंदर से लगेगा कि ये इंसान मुझे मिल जाए, लेकिन ऐसा नहीं है। ये इंसान जो है जब भी जाना चाहे इन्होंने, ये आपके अट्रैक्शन से दूर नहीं भाग पाए, ठीक है। मैं यहाँ पे ये भी कहना चाहूँगी कि ये हमेशा से आपके कॉल या मैसेज का, देखिए मैं यहाँ पे ये भी बताना चाहूँगी आपको बहुत बहुत, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि जब भी ये इंसान दूर जाने लगा आपका खुद का कॉल आया था, ठीक है। आप हमेशा इनको पसंद करते हो और करते रहोगे, ठीक है। लेकिन आपकी एक लिमिट से मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ, आप बहुत सरल भाषा में इनको बोलते होगे, जो भी बोलते होंगे बहुत सच्चाई से बोलते होंगे। यही बातें आ, इनकी, यही बातें आपकी इनको बहुत एडमायर करती है, ठीक है। तो जब भी ये जाना चाहते हैं, कई कई बार आपने खुद कॉल किया है, कई बार मैसेज किया है, तो ये वापस आपके, जैसे कहते हैं ना कि अट्रैक्शन में आ गए और वापस आपके पास आ जाते हैं, ठीक है। ये दूर जा भी नहीं सकते। इवन ये गुस्सा है या फिर कोई, जैसे कि मैंने बताया, इन दिनों तो इनकी एनर्जी चेंज हो गई, लेकिन ये पहले ट्रस्ट इश्यूज़ रखे थे कि आपके साथ कोई और है, आप बहुत से लोगों को डेट करते हो, लेकिन ऐसा नहीं है। जब आपने इनको खुल के सारी बातें बताई तो मुझे ऐसा लगता है कि ये जो इंसान है आपके बारे में बहुत बहुत चीज़ें सुन चुका है और मतलब क्लियरिटी इसके माइंड में आ चुकी है, ठीक है। तो एक, एक अलग लेवल पर आपके लिए सोच है इस इंसान की, ठीक है। ये value तो करते ही हैं, बल्कि आपको, आपके साथ जीवन जी के देखना चाहते हैं कि आपके साथ जीवन होगा तो कैसे होगा, आपके साथ ट्रैवलिंग करके चलना चाहते हैं, आपके साथ लॉन्ग ड्राइव पे जाना चाहते हैं, आपके साथ एक त्योहारों को बनाना चाहते हैं। ऐसे मुझे यहाँ पे बहुत सारी ऐसी इनकी उम्मीदें दिख रही है आपसे। I don't know ये रीडिंग किसके लिए, बट यहाँ पे जो इंसान है, देखिए मैं यहाँ पे बताना चाहूँगी कि बहुत से लोग मुझे कहते हैं कि आपकी हर रीडिंग जो है बहुत पॉजिटिव होती है, ठीक है। लेकिन पॉजिटिव इसलिए भी होती है कि क्योंकि जिनकी एनर्जीज मिल रही है वो ऐसे ही ऐसे रिलेशनशिप में है कि आपने एक दूसरे से डिमांड नहीं की होगी। डिमांड की भी है तो एक एक लिमिट तक, ठीक है। उसके बाद अगर आप अगर किसी से नहीं कुछ मांगते हो तो ये प्यार है, ठीक है। मतलब प्यार क्या है कि मांगना नहीं होता, ठीक है। प्यार है हो जाता है, दूसरे को फ्री छोड़ो कि आप वो वाकई में अपने लिए कुछ करना चाहता है कि नहीं चाहता है, ठीक है। उसको फ्री छोड़ो कि क्या वाकई में उसके प्यार है, उसके दिल में प्यार होगा तो वो दस बार आएगा, उसके दिल में प्यार होगा तो दस बार कॉल करेगा, उसके दिल में प्यार होगा तो वो कैसे भी रिश्ता निभाएगा निभाएगा, कमिटमेंट की डिमांड नहीं करेगा, ठीक है। कमिटमेंट होता है तो बहुत ही अच्छी बात है, लेकिन ये दोनों तरफा बात होती है, एक तरफा बात नहीं होती, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसा प्यार बहुत ही प्योर पवित्र जो है वो मुझे दिखाई दे रहा है, ठीक है। नो मैटर आपकी जो भी सिचुएशन है, आप देखिएगा कि आपसे कहाँ तक चीज़ें मिलती है, ठीक है। ये एनर्जी मुझे आज कैच हुई, आप ज़रूर बताइएगा। थोड़ा सा इमोशनल मैं भी हो रही हूँ क्योंकि यहाँ पे ऐसा लगता है कि आप लोगों को पता है कि आपकी स्थिति में कोई भविष्य आपको नज़र नहीं आता, ठीक है। यानी कि आप जो जिस लेवल पर हैं, काफ़ी मैच्योर यहाँ पे लोग लोग बाग दिख रहे हैं मुझे, ठीक है। काफ़ी मैच्योर, आप थर्टी फाइव से ऊपर हैं और डेफिनेटली ऐसे में अगर कोई रिश्ता ऐसा होता है जिसको आप भुला नहीं पाते, जिसकी value आपके दिलो दिमाग में छाई रहती है, तो ऐसे में आप उस रिश्ते को सिर्फ बनाए रखने की कोशिश करते हैं, यानी कि एक फ्रेंड लेवल पर ही सही लेकिन आपका रिश्ता बना रहे, ठीक है। ये सिचुएशन ऐसी है कि जब <clears throat> जब आप मदद के लिए किसी को पुकारें तो सबसे पहले इंसान आएगा, ठीक है, इस तरह से। तो आज की रीडिंग में बस इतना ही। <coughs> थोड़ी सी खांसी मुझे आ रही है बट <coughs> आज की रीडिंग में बस इतना ही, ठीक है। आ, मैं कुछ मैसेजेस लेना चाहती हूँ, लूँ कि नहीं I don't know. <laughs> चलिए ले लेते हैं इनके लिए। आपके आपके लिए क्या मैसेज है? ओके गाइस, मैसेज तो मैं निकाल ही लेती हूँ, लेकिन सुनिए गाना। तुमसे मिल के ऐसा लगा, तुमसे मिल के अरमा पूरे हुए दिल के, ऐ मेरे जानी वफा, तेरी मेरी मेरी तेरी एक जान है। आपके सॉन्ग कैसे लगा ज़रूर बताइएगा, ठीक है। और फर्स्ट है, मेरे दिल में आज क्या है तू कहे तो मैं बता दूँ, ये भी एक सॉन्ग है, आपके लिए डेडिकेट किया है किसी ने, ठीक है, आपके पार्टनर किया है। थर्ड पार्टी, देखिए जैसे मैंने कहा थर्ड पार्टी फोर्थ पार्टी हो सकती है आपके बीच में, ठीक है। I am far from you, देखिए लॉन्ग डिस्टेंस का मैंने बोला था आपसे, ठीक है, लॉन्ग डिस्टेंस पे आप <clears throat> you are precious for me, जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में बताया क्या value करते हैं, यस आपको एक गोल्ड कॉइन की तरह मानते हैं। Step up with me, yes आपके साथ आगे बढ़ना चाहते हैं। एक और लूँगी मैं, ये ब्लैंक है, ब्लैंक नहीं लेंगे हम। I can't wait any more, तो आपका वेट ये और ज़्यादा नहीं कर सकते, ठीक है।
तुम्हारे साथ टाइम स्पेंड करना अच्छा लगता है, इनको बहुत अच्छा लगता है जब आपके साथ रहते हैं, ठीक है। एक और लूँगी, ये वाला ले लेती हूँ। पर्सनल प्रॉब्लम्स, तो इनकी कोई पर्सनल प्रॉब्लम्स भी चल रही है, ठीक है। तो ये थी आज की रीडिंग। आपको कुछ भी पसंद आया प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, कमेंट सेक्शन में कुछ बताना है बिल्कुल बताइएगा, ठीक है। मैं नेक्स्ट रीडिंग में ज़रूर मिलती हूँ गाइस, मेरा वेट कीजिएगा। Thank you so much, bye bye.